हेलो डियर स्टूडेंट्स, फिर नेक्स्ट वीडियो लेकर के आए हैं Magma क्लासेस अखिल सर। इसमें हम देखेंगे india gk sangam time period की, संगम टाइम पीरियड की है india gk हम देखने वाले हैं। और मैक्सिमम लोगों को सब्सक्राइब करने के लिए शेयर कीजिए और लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। कुछ अच्छा मैटर अगर आपको और अच्छा चाहिए तो मुझे कमेंट करके बताएँ। तो लेट्स स्टार्ट, आज वीडियो स्टार्ट करते हैं संगम काल के बारे में। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, नाइन्थ शताब्दी जो है उसमें चोल साम्राज्य का संस्थापक कौन था? चोल साम्राज्य का संस्थापक, देखो ये दक्षिण का है, साउथ का है, कब कहाँ का है? साउथ का है साम्राज्य। तो विजयालय जो है, विजयालय इसका संस्थापक हुआ करता था। और ये शुरुआत में क्या था, पल्लवों का सामंत था। पल्लवों का जब पतन हुआ उसके बाद में विजयालय ने चोल साम्राज्य की स्थापना की। तंजौर के बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ था? तो ये हुआ था राज राजा प्रथम के शासनकाल में। एरिकमेडु, एरिकमेडु एक नगर है जो प्रसिद्ध था, संगम युग में बहुत फेमस था ये। गंगे कोड चोलपुरम, गंगे कोड चोलपुरम, इसकी स्थापना, इस नगर की स्थापना किसने की थी? इसकी स्थापना की थी राजेंद्र प्रथम ने। किस मंदिर परिसर में भारी भरकम नंदी की मूर्ति है? देखो सबसे ज़्यादा भारी नंदी की जो मूर्ति है और इसको भारत की सबसे बड़ी नंदी की मूर्ति भी माना जाता है। तो ये कौन से मंदिर में है? ये है बृहदीश्वर मंदिर में, ठीक है। प्राचीन ग्रंथों में प्राप्य यवन प्रिय कुछ शब्द आता था प्राचीन ग्रंथों में, इसे यवन प्रिय बोलते थे। और यवन प्रिय किसको बोला करते थे? काली मिर्च को, ठीक है। नेक्स्ट सेवंथ क्वेश्चन है, संगम काल में तमिल भाषा में महाभारत लिखने वाला। देखो महाभारत का कई भाषाओं में अनुवाद हुआ है, कुछ नए लेखक भी हुए थे। तो महाभारत तमिल भाषा में किसने लिखी थी? विलीपुत्तूर ने। किसने? विलीपुत्तूर ने। मुरुगन, कुछ शब्द ऐसे थे संगम काल में जो लोकल इनके लिए यूज लिए जाते थे, जैसे मुरुगन था तो मुरुगन किसके लिए यूज लिया जाता था? पहाड़ी क्षेत्रों के निवासी के लिए। कोरवई, कोरवई किसे कहते थे? कोरवई योद्धाओं को कहते थे, ठीक है। संगम, तृतीय संगम की अध्यक्षता किसने की थी? तो तीसरे संगम की अध्यक्षता की थी नक्कीरन ने। ये क्वेश्चन आया हुआ है यूपीएससी के अंदर, ठीक है। संगम काल में शासक को कहा, क्या कहा जाता था? शासक को कहा जाता था को। क्या कहा जाता था? को। शिल्पकादिरम, शिल्पाधिकारम, शिल्पाधिकारम किस पांड्य राजा का उल्लेख हुआ है इस ग्रंथ में? कौन से में? शिल्पाधिकारम में। तो इसमें उल्लेख हुआ है नेदुजेलियन का। किसका? नेदुजेलियन का। नेदुजेलियन राजा था, उसका उल्लेख हुआ है शिल्पाधिकारम में।
तिरुतकदेवर की रचना, तिरुतक्का देवर की रचना जीवक चिंतामणि। जीवक चिंतामणि, देखो जीवक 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 जीवक, तो जीवक ज़्यादातर जैन धर्म से संबंधित होता है, तो ये किससे संबंधित था? जैन धर्म से संबंधित था। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है चौदहवां, चेर राजा का प्रतीक चिन्ह क्या था? चेर राजा का प्रतीक चिन्ह था धनुष। संगल काम, संगम काल में वेलालर, वेलालर किसको कहा जाता था? वेलालर कहा जाता था किसान को। प्रथम और तीसरा, पहला और तीसरा संगम कहाँ हुआ था? पहला और तीसरा संगम हुआ था मथुरा में। पर द्वितीय संगम की बात करें तो दूसरे संगम कहाँ हुआ था? ये हुआ था कपाटपुरम में। पहला और तीसरा मथुरा में और तीस, दूसरा हुआ था कपाटपुरम में। ठीक है, दक्षिण भारत में संगम प्रतिनिधित्व करता था। कवि गोष्ठियाँ होती थी, धार्मिक कवि गोष्ठियाँ जिनको बोलते हैं वो हुआ करती थी, उसको संगम कहा जाता था। ठीक है, संगम काल में चोलों की राजधानी, चोल, चोलों की राजधानी क्या थी? उरैयूर थी। क्या थी? उरैयूर। ठीक है, अगस्टस के रोम के सिक्के कहाँ से प्राप्त हुए हैं संगम काल में? अरिकमेडु से प्राप्त हुए हैं। तो ये बीस क्वेश्चन थे संगम काल के जो बहुत इंपॉर्टेंट थे। नेक्स्ट क्वेश्चन अगले वीडियो में मिलते रहेंगे। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोगों के पास ये पहुंच सके। Railway, Indian GK, R S, I S, R T S, R J S, I P S, इन सबके में ये जीके काम आती है, जो वेरी हेल्पफुल है आगामी एग्जाम्स के लिए। तो please like, subscribe and share this video. Okay.